Hello friend, this is Priyanka Kushwaha and welcome to Aryan online classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्वयंपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण के अंतर के बारे में और इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। उसके बाद में इसके अंतर क्या है वो सारी बातें मैं आपको बताने वाली हूँ। कुछ कुछ स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि बायोलॉजी के टॉपिक पे दीदी वीडियो बनाइए, तो ये बायोलॉजी का ही टॉपिक है जिस पर मैं वीडियो बना रही हूँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आपके एग्जाम में दीर्घ उत्तरीय प्रकार के प्रश्नों में पूछा जाता है, इसलिए ये टॉपिक मैं लेकर के आई हूँ। तो पहले हम लोग चर्चा करेंगे स्वयंपोषी पोषण के बारे में, उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे विषमपोषी पोषण के बारे में, उसके बाद में इन दोनों में अंतर क्या है उसके बारे में चर्चा करूंगी। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्या है, स्वयंपोषी पोषण। तो पहले जान लेते हैं कि स्वयंपोषी पोषण है क्या। तो वे जीव जंतु जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं तथा अपने भोजन के लिए दूसरे जीव जंतु पर आश्रित नहीं होते हैं, उन्हें स्वयंपोषी जीव कहते हैं। और इस प्रकार के जीवों द्वारा भोजन निर्माण करने की प्रक्रिया स्वयंपोषी पोषण कहलाती है। तो ठीक है, तो ये हो गया हमारा स्वयंपोषी पोषण। स्वयंपोषी पोषण का उदाहरण क्या है? स्वयंपोषी पोषण के उदाहरण है हरे पेड़ पौधे। उदाहरण क्या है? हरे पेड़ पौधे। सभी जितने हरे पेड़ पौधे हैं वो अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं। ये जितने भी हरे पेड़ पौधे हैं वे अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं तथा इन्हें दूसरे दूसरे पर ही आश्रित नहीं होते, अपने भोजन के लिए, ऊर्जा के लिए दूसरे पर आश्रित नहीं होते हैं। युगलीना, ये भी एक क्या है, स्वयंपोषी जीव है। इसके अलावा भी कुछ जीवाणु होते हैं जो स्वयंपोषी होते हैं। तो स्वयंपोषी पोष, पोषण होता कैसे है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है जिससे पेड़ पौधे अपने भोजन का निर्माण करते हैं। अभी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्या है? ये एक रिएक्शन है, आप देख लीजिए। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड, पेड़ पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड और जल के अणु दोनों मिलकर कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और यही कार्बोहाइड्रेट पेड़ पौधों को ऊर्जा प्रदान करता है। तो कैसे निर्माण होता है? ये कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये जल हो गया, अब एक कार्बोहाइड्रेट का निर्माण हुआ। ये कार्बोहाइड्रेट का नाम क्या है? ग्लूकोज। ये क्या है? ये ग्लूकोज है, इसी को कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट की परिभाषा क्या होती है कि वे सभी यौगिक जिनमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन उपस्थित होते हैं वे सभी कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। तो इसमें क्या है, कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है। तो ये क्या है हमारा कार्बोहाइड्रेट, इसका नाम है ग्लूकोज। ये बना और ऑक्सीजन निकलेगा और जल भी निकलेगा थोड़ा सा। यहाँ बारह है, बारह हाइड्रोजन लगाओ, ये छह कार्बन है तो यहाँ भी हमें छह कार्बन की जरूरत है। अभी हमारे पास कितने ऑक्सीजन है? छह दूनी बारह ऑक्सीजन, बारह ऑक्सीजन इधर भी चौबीस ऑक्सीजन है, तो छह ऑक्सीजन हमारा ये हो गया।
छह दूनी बारह ऑक्सीजन ये हुआ और छह ऑक्सीजन हम यहाँ कर देते हैं। तो आप देखो इक्वेशन बैलेंस है, आप देख लो यहाँ छह कार्बन है, यहाँ पे भी छह कार्बन है, यहाँ पे टोटल कितने ऑक्सीजन है, बारह, चौबीस ऑक्सीजन है। तो छह ऑक्सीजन छह, छह ऑक्सीजन छह छह बारह, छह दूनी बारह, बारह बारह चौबीस ऑक्सीजन हो गए। कितने हाइड्रोजन है, बारह दूना चौबीस हाइड्रोजन है, तो बारह हाइड्रोजन इधर है, बारह हाइड्रोजन यहाँ पे है, तो चौबीस हाइड्रोजन इधर हो गए, ठीक है। तो इक्वेशन बैलेंस है। तो ये होता है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में जो पेड़ पौधे के हरे भाग होते हैं, ये किस स्थिति में होते हैं, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, किसकी सहायता से, क्लोरोफिल की सहायता से। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्रिया होती है क्लोरोफिल की सहायता से, क्लोरोफिल की सहायता से ये अभिक्रिया होती है, ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। तो इसके तीन चरण होते हैं। पहला चरण क्या होता है हमारा, ये जो हमारी क्रिया है इसके तीन चरण होते हैं। पहले क्या होता है, क्लोरोफिल द्वारा, क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है। हमारा ये जो प्रकाश ऊर्जा है इसका अवशोषण होता है। ये जो प्रक्रिया हो रही है वो तीन चरणों में हो रही है और यही ये तीनों चरणों को मैं बता रही हूँ। तो ये पहला चरण क्या हो गया, क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है। जो क्लोरोफिल है वो प्रकाश ऊर्जा को पहले अवशोषण करता है, फिर जब प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण हो जाता है तो प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में चेंज करता है। ये जो प्रकाश ऊर्जा है, प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है, में परिवर्तन हो जाता है। इसके अलावा भी क्या होता है, इसके अलावा होता है कि जो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, वो जो जल के अणु हैं, ये कार्बन डाइऑक्साइड है, वो ग्लूकोज में अपचयित होता है और ये जो हमारे जल के अणु हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में अपघटित हो जाते हैं। तीसरा क्या है, यही कि कार्बन डाइऑक्साइड का ग्लूकोज में अपचयन होता है। कार्बन डाइऑक्साइड CO2, ये CO2 में लिख दे रही हूँ, ये क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में, कार्बोहाइड्रेट लिखो या फिर ग्लूकोज लिखो, कार्बोहाइड्रेट में अपचयन। ये तीन प्रक्रम होते हैं, ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में ये तीन प्रक्रम होते हैं, ठीक है। उसके बाद जाकर के इस तरह से पौधे भोजन का निर्माण करते हैं। ये जो ग्लूकोज है हमारा, जो कार्बोहाइड्रेट मिला, जो कार्बन डाइऑक्साइड और जल से जो हमें कार्बोहाइड्रेट मिला, इसी से पेड़ पौधे ऊर्जा प्राप्त करते हैं। ऐसा नहीं है कि जब बना कार्बोहाइड्रेट तो पूरा उससे सारी ऊर्जा ले लेते हैं, नहीं, कुछ ऊर्जा, जितनी ऊर्जा की आवश्यकता पेड़ पौधों को रहती है उतनी ऊर्जा वो अपने अंदर ले लेते हैं। उसके बाद जितनी ऊर्जा की आवश्यकता उन्हें नहीं है वो मंड के रूप में संचित हो जाता है पेड़ पौधों में, मंड के रूप में संचित हो जाता है। उसके बाद जब भी उन्हें आवश्यकता होती है कि उन्हें ऊर्जा की आवश्यकता है अब, तो वो वही जो मंड के रूप में संचित किए हैं उस ऊर्जा को वो फिर से वो लेते हैं, ठीक है। तो स्वयं पोषी पोषण में बस इतना ही रहा। अब हम लोग विषम पोषी पोषण के बारे में बात करेंगे। विषम पोषी पोषण में कई प्रकार भी होते हैं, उन पर भी हम लोग चर्चा करेंगे।
और विषमपोषी पोषण है क्या, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसको रफ करेंगे, उसके बाद विषमपोषी पोषण पर आते हैं, उसके बाद हम लोग इन इन दोनों के बीच के अंतर को समझेंगे, ठीक है। तो पहले हम इसे रफ कर लेते हैं।
डाउटनट बच्चों, किसी भी सवाल में आप अटक गए हो, आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको सवाल का फोटो लेना है, क्रॉप करना है और पांच सेकंड के अंदर उस क्वेश्चन का video solution आपको मिल जाएगा। फिर आपका वह क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड का हो, UP, Bihar, Maharashtra, MP या किसी भी बोर्ड का चाहे हो, IIT-JEE, NEET, क्लास छठी से बारहवीं तक का सवाल, इन सब का जवाब आपको मिलेगा डाउटनट ऐप पर। या कोई भी subject हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, आपके सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट ऐप पर। साथ ही चल रहा है कक्षा नौवीं से बारहवीं तक का Live Classes हिंदी और English Medium में। तो बच्चों देर क्यों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा जहां से आप लोग जाके डाउटनट ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो जल्दी जाओ और डाउनलोड करो डाउटनट ऐप।
फ्रेंड्स, मैंने इसे रफ कर दिया। अब हम लोग बात करने वाले हैं विषमपोषी पोषण के बारे में। विषमपोषी पोषण क्या है, कितने प्रकार का है, ये सारी चीजें हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि विषमपोषी पोषण है क्या। तो वे सभी जीव जंतु, इसकी परिभाषा सुनिए, वे सभी जीव जंतु जो अपने भोजन के लिए पेड़ पौधों पर या किसी अन्य साधन पर आश्रित होते हैं, वे क्या कहलाते हैं? विषमपोषी जीव कहलाते हैं। तथा विषमपोषी जीवों में पोषण की यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? विषमपोषी पोषण कहलाती है। तो विषमपोषी जीव कितने प्रकार के हैं, ये जो विषमपोषी है जीव कितने प्रकार के होते हैं, इस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। ये चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? टोटल चार प्रकार के होते हैं। तो सब पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये क्या हो गया हमारा शाकाहारी। सबसे पहले क्या है? शाकाहारी, शाकाहारी, ठीक है। अब क्या आता है? मांसाहारी। फिर क्या है? मृतोपजीवी, मृतोपजीवी या फिर इसे मृतजीवी भी कहते हैं, मृतोपजीवी। इसका दूसरा नाम है अपमार्जक, अपमार्जक। और ये क्या हो गया? परजीवी, ठीक है। ये चार प्रकार हो गए। ये जो विषमपोषी जीव होते हैं इन्हें परपोषी जीव भी कहा जाता है। अगर आपके एग्जाम में विषमपोषी ना दिया तो परपोषी देगा, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना। तो ये सब इसके बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं कि ये है क्या। तो ये जो हमारा शाकाहारी है, तो इसके बारे में तो आप लोगों को पता है कि वे सभी जीव जंतु जो पेड़ पौधे, हरी पत्तियां, फल फूल इत्यादि खाते हैं, वे सभी क्या कहलाते हैं? शाकाहारी जीव कहलाते हैं, ठीक है। और मांसाहारी क्या है? वे सभी जीव जंतु जो अपने अपने से छोटे जीव जंतुओं का शिकार करते हैं और उन्हें खाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? मांसाहारी। जैसे शेर हो गया, चीता हो गया, ये सब क्या करते हैं? छोटे जीव जंतुओं का शिकार करते हैं, हिरन वगैरह का शिकार करके खाते हैं। तो ये क्या है? मांसाहारी है।
मृतोपजीवी या फिर अपमार्जक, ये क्या कहलाते हैं? वे सभी जीव जंतु जो सड़े गले पदार्थों से या मृत जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। आपने देखा होगा कि कभी कभी कोई चीज रखी है, वहां सड़ गल गई है, तो उसमें छोटे छोटे बैक्टीरिया, जीवाणु वगैरह आ जाते हैं, तो वो वहां से अपना भोजन ग्रहण करते हैं, तो वो सारे क्या कहलाते हैं? मृतोपजीवी कहलाते हैं। ठीक है, परजीवी, परजीवी क्या है? वे सभी जीव जंतु जो दूसरे जीव के शरीर में रहकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। मतलब जीव, दूसरा जीव जो है वो मरा नहीं है, वो जीवित है, लेकिन उसके शरीर में रहकर ये अपना भी भोजन ग्रहण कर रहे हैं। जैसे हमारे पेट में ही कई जीवाणु वगैरह हों तो वो सब क्या कर रहे होंगे? अपना भोजन ग्रहण कर रहे हैं। ये हमारे लिए हानिकारक नहीं होते, हमारे लिए लाभदायक होते हैं। कुछ हानिकारक भी होते हैं लेकिन कुछ लाभदायक भी होते हैं। तो वो क्या करते हैं? हमारे पेट में ही रहकर, हमारे शरीर में ही रहकर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। तो ये सभी परजीवी के अंतर्गत आते हैं। तो ये रहा चार प्रकार विषमपोषी जीवों का। और विषमपोषी पोषण के बारे में मैंने बता दिया, विषमपोषी जीव क्या होते हैं वो भी बता दिया। अब अब हम लोग आते हैं इनके बीच में अंतर क्या है। स्वपोषी जीव जो है, स्वपोषी पोषण जो है और विषमपोषी पोषण जो है, उनके बीच में अंतर क्या है वो डिस्कस करेंगे। इसके लिए पहले हम इसे रफ करेंगे, उसके बाद हम इसे नोट करेंगे और बारी बारी से आपको समझाएंगे। टोटल मैं पांच अंतर बताने वाली हूँ स्वपोषी जीव पोषण और विषमपोषी पोषण में। तो चलिए पहले इसे रफ कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे रफ करके स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में अंतर उतार दिया है। तो चलिए बारी बारी से समझते हैं कि क्या क्या अंतर है इसमें। ये कुल पांच अंतर है। तो पहला अंतर तो आपकी परिभाषा जो थी वही है कि पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं स्वपोषी पोषण कहलाता है। तो ये तो आपका परिभाषा ही है, इसमें भी वही है कि पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपने भोजन के लिए अन्य जीव पर आश्रित होते हैं उसे विषमपोषी पोषण कहते हैं। दूसरा आता है आपका क्या, इसमें भोजन निर्माण के लिए हरित लवक पाया जाता है। स्वपोषी पोषण में क्या होता है, भोजन निर्माण के लिए हरित लवक पाया जाता है। इसमें क्या होता है, हरित लवक नहीं पाया जाता। विषमपोषी पोषण में हरित लवक नहीं पाया जाता है। तीसरा अंतर क्या है, इसमें अपने भोजन के निर्माण के लिए अकार्बनिक पदार्थों की अवस्था आवश्यकता होती है। इसमें अकार्बनिक पदार्थों की आवश्यकता होती है और इसमें कार्बनिक पदार्थों की आवश्यकता होती है। विषमपोषी पोषण में जंतुओं को अपने भोजन के लिए कार्बनिक पदार्थ की आवश्यकता होती है। चौथा अंतर क्या है, इस प्रकार के पोषण को प्रदर्शित करने वाले जीव उत्पादक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? उत्पादक कहलाते हैं। इस प्रकार के पोषण को प्रदर्शित करने वाले जीव उपभोक्ता कहलाते हैं। ये रहा चौथा अंतर। पांचवा अंतर क्या है, इस प्रकार का पोषण प्रदर्शित करने वाले जीव दो प्रकार के हैं। कौन कौन से? एक तो प्रकाश स्वयंपोषी, एक रासायनिक स्वयंपोषी। प्रकाश स्वयंपोषी में आपका क्या आता है, यही पेड़ पौधे, हरे पेड़ पौधे प्रकाश स्वयंपोषी। रसायन स्वयंपोषी कौन है? कुछ बैक्टीरियाज हैं जो रसायन स्वयंपोषी हैं। बैक्टीरिया कौन कौन से? Sulphur bacteria, iron bacteria, hydrogen bacteria, ये सभी रसायन स्वयंपोषी हैं।
इसका पांचवा अंतर क्या है? इस प्रकार का पोषण प्रदर्शित करने वाले जीव चार प्रकार के होते हैं। पहले ही मैंने इसके बारे में डिटेल में डिस्कस कर लिया है कि शाकाहारी, मांसाहारी, परजीवी, मृतजीवी। तो ये तो कुल पांच अंतर रहे जो कि आपको अच्छे से याद कर लेना है, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है। स्वयं पोष, स्वपोषी पोषण क्या है, विषमपोषी पोषण क्या है, कई बार पूछा जाता है और कई बार तो ये लघु उत्तरीय प्रकार के प्रश्नों में पूछा जाता है, लेकिन कई बार ये दीर्घ उत्तरीय प्रकार के प्रश्नों में पूछ लिया जाता है। तो जब ये दीर्घ उत्तरीय में पूछा जाएगा तो ये अच्छा खासा आपका नंबर स्कोर करेगा। तो इसलिए आप इसे अच्छे से रट लीजिए, अच्छे से याद कर लीजिए, समझ लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही, आगे हम आपके लिए लेके आएंगे और भी अच्छी और बेहतरीन वीडियो। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए।